आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो हम लोग का क्वेश्चन दिया गया है, करा कि एक कैलोरीमेट्री है, calorimeter जिसका वाटर इक्विवेलेंट 50 ग्राम है और वो 100 ग्राम ऑफ वाटर जो है 30 डिग्री सेल्सियस पे है, ठीक है। तो ये एक अलग कंडीशन हो गया। करा कि इस सिचुएशन जो नीचे दिया गया उसको चेक कर करके बताना है कि फाइनल टेम्परेचर किसका करेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे 50 ग्राम जो है ये वाटर इक्विवेलेंट है, ठीक है, और ये 100 ग्राम है, ठीक है। तो पहले ऑप्शन वन चेक करते हैं, करा कि फ-, 15 ग्राम आइस है माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस पे, ठीक है। तो इसका मतलब है हम जानते हैं कि एस ऑफ आइस हमारा हाफ होता है, ठीक है, एस ऑफ वाटर हमारा वन होता है, तो हम ये डायरेक्ट यूज करेंगे, ठीक है। फॉर्मूला हमारा होता है M S F Q is equal to M S F delta T, ठीक है। अब हम सारा यूज करेंगे इसी के हिसाब से। तो ए ऑप्शन जो हमने ऑप्शन ये हमने ए बी सी मानते हैं ताकि हम सारा चेक करें, तो ए बी सी के हिसाब से आप चेक कर लें। तो ए में क्या रहा कि 15 ग्राम आइस है और आइस का एस एफ होता है हाफ और टेम्परेचर माइनस ट्वेंटी है, तो पहले इसको जीरो डिग्री सेल्सियस लाना पड़ेगा, फाइनल टेम्परेचर जीरो लाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा डेढ़ सौ कैलोरी, ठीक है। अब आइस को, आइस को वाटर में कन्वर्ट करने के लिए हमें लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन जो हमारा होता है 80 होता है, तो उसमें कितना क्यू रिक्वायर होगा, तो 15 ग्राम आइस है और 80, तो ये हमारा पंद्रह अट्ठी बीस से 1200 कैलोरी रिक्वायर होगा। तो टोटल जो हमारा कैलोरी रिक्वायर होगा, टोटल कैलोरी रिक्वायर होगा हमारा वाटर में कन्वर्ट करने के लिए, वाटर कन्वर्ट करने के लिए वो हमारा टोटल कितना होगा, इन दोनों का समेशन, तो 1350 कैलोरी, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रहा है कि फाइनल टेम्परेचर क्या होगा, तो मानते हैं कि अब फाइनल टेम्परेचर जो है वो टी हो जाएगा, ठीक है। तो अब ये पूरा वाटर में कन्वर्ट हो गया 1350 कैलोरी में, तो 1350 वाटर में और अब कितना लगेगा, ठीक है। तो अब 15 ग्राम ही आइस था, था ये 15 ग्राम दिया, 15 ग्राम और उसका वैल्यू जो है वाटर में कन्वर्ट है तो 1 हो गया, और टी और 0 से है, ठीक है। और ये जो होगा टोटल, ये जो हमारा क्वेश्चन में दिया गया ऊपर 100 ग्राम वाटर जो है और ये पाँच पचास पाँच फिफ्टी ग्राम इक्विवेलेंट है, तो टोटल डेढ़ सौ हो गए। तो ये डेढ़ सौ इंटू टी माइनस जीरो, ठीक है, सॉरी ये थर्टी डिग्री, थर्टी डिग्री पे है ना, तो ये thirty minus T into water है तो 1 होगा, होगा। तो जब हम यहाँ से टी सोल्व करेंगे तो हमारा टी का वैल्यू जो हो जाएगा वो हमारा दो सौ दस अपॉन ग्यारह डिग्री सेल्सियस होगा, ठीक है। और ये दो सौ दस अपॉन ग्यारह डिग्री सेल्सियस दिया गया, मतलब ये हमारा करेक्ट आंसर है, ठीक है। अब दूसरे ऑप्शन में कह रहा है कि 5 ग्राम स्टीम जो है 100 डिग्री सेल्सियस पे है, तो फाइनल टेम्परेचर क्या ये होगा। तो अब उसी तरह से बनाएंगे दोबारा। तो अब हम बी को ऑप्शन को चेक कर रहे हैं।
तो जब हम बी ऑप्शन चेक करेंगे तो हम जानते हैं कि जब स्टीम होता है तो वाटर का 540 होता है लाइटेंट लाइटेंट हीट ऑफ, ठीक है, इसका, और ये 100 डिग्री सेल्सियस पे है, ठीक है। तो ये हो गया उसका स्टीम में कन्वर्ट होने का, और टोटल हमारा कितना है वन इंटू ये वन हमारा सी एफ है और फाइव ग्राम दिया है, ठीक है, और टेम्परेचर हंड्रेड माइनस टी है, ठीक है, और ये जो है वो डेढ़ सौ ग्राम वाटर है into one into T minus thirty होना चाहिए। तो टेम्परेचर कितना है ये हमें चेक करना है। तो यहाँ से जो हमारा टी आएगा वो हमारा टी होगा पंद्रह सौ चालीस अपॉन थर्टीन डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो ये ऑप्शन बी में क्या दिया, पंद्रह चालीस अपॉन थर्टी वन दिया है, हाँ सॉरी थर्टी, यहाँ थर्टी नहीं थर्टी वन होगा, सॉरी थर्टी वन होगा। तो हमारा ये भी करेक्ट आंसर है, बी भी करेक्ट है। अब सी चेक करते हैं। ऑप्शन सी में करा कि अस्सी ग्राम वाटर है सत्तर डिग्री सेल्सियस पर, ठीक है, एट्टी ग्राम वाटर है, सी में हमारा एट्टी ग्राम वाटर है, एट्टी ग्राम वाटर है, ठीक है, ये याद रखना। तो अब हम यहाँ से सोल्व करेंगे तो हमारा टोटल वाटर कितना था, डेढ़ सौ ग्राम जो दिया हुआ था क्वेश्चन में, और ये T minus thirty degree Celsius पे था, ठीक है। अब ये total eighty gram of water दिया है और सेवेंटी डिग्री सेल्सियस पे दिया है, ये दिया सेवेंटी डिग्री सेल्सियस पे, तो सेवेंटी माइनस टी, तो जब यहाँ से टी सॉल्व करेंगे तो हमारा आएगा दस सौ दस upon twenty three degree Celsius. तो दस सौ दस अपॉन ट्वेंटी थ्री है नहीं, तो ये हमारा ऑप्शन गलत होगा, ठीक है। अब करा पंद्रह gram of ice zero degree Celsius पे है, तो अब हम डी चेक करते हैं, ठीक है, पंद्रह gram ice zero degree Celsius पे, ठीक है। तो हम सॉल्व करते हैं। अब हमारा फिर से वो जो वाटर था उतना तो होगा ही होगा, तो पंद्रह ग्राम ऑफ आइस है तो उसको latent heat of fusion eighty चाहिए। अब ये वाटर में कन्वर्ट हुआ और वाटर में कन्वर्ट होने के बाद ये वन हो जाएगा, और इसका टेम्परेचर मानते हैं टी है और इनिशियल जीरो डिग्री सेल्सियस है, और ये जितना होगा वो 150 ग्राम जो वाटर के क्वेश्चन में दिया गया था ये थर्टी डिग्री था, और इसको टी से माइनस करते हैं। जो ये 150 थर्टी माइनस टी कर रहे हैं वो बेसिकली जो ये क्वेश्चन में दिया गया है उसके लिए कर रहे हैं, ठीक है, ये और ये। तो यहाँ से जब हम टी सॉल्व करेंगे तो हमारा 20 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा, ठीक है। तो देखते हैं कि ऑप्शन फोर में 20 डिग्री सेल्सियस दिया हुआ है, तो हाँ दिया हुआ है, तो हमारा ये भी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो मतलब हमारा तीन ऑप्शन करेक्ट होगा, option one two and four, यही हमारा आंसर हो जाएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।